So hello everyone, welcome to the HOMEO MEDICOS YouTube channel. तो आज हम लोग अपना नया टॉपिक शुरू करेंगे जो कि है सप्रेशन। लास्ट टाइम तक हम लोगों ने पढ़ लिया था कि palliation के बारे में कि palliation क्या होता है और मास्टर हैनीमैन ने palliation को किन किन जगहों पे अलाउ किया गया है, है ना, अलाउ किया था, और जो है palliation मतलब है ना कैसे यूजफुल होता है, कहाँ कहाँ यूजफुल होता है, इस तरीके की चीज़ें, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं सप्रेशन के बारे में, ठीक है। तो सप्रेशन क्या होता है? ठीक है, सप्रेशन जो होता है वो होता है forcefully removing any disease by any means other than fix principle, है ना, at the cost of new disease, ठीक है। यानी कि किसी भी डिजीज को फोर्सफुली रिमूव करना, ठीक है, अदर देन फिक्स प्रिंसिपल्स, यानी कि जो होम्योपैथिक के जो बेसिक प्रिंसिपल है और जो कि सिमिलर सिमिलिबस क्यूरेंटर है, तो उस प्रिंसिपल से अलग प्रिंसिपल पर अगर किसी डिजीज को हम लोग है ना फोर्सफुली रिमूव कर रहे हैं, है ना, at the cost of a new disease, ठीक है, यानी कि हम लोगों ने एक डिजीज को फोर्सफुली रिमूव किया और उसकी वजह से क्या है कि एक दूसरी डिजीज है ना पैदा कर दी हमने उसने बॉडी में, ठीक है। तो इस चीज़ को जो है कहते हैं सप्रेशन, ठीक है। तो मैं आपको एक छोटा सा है ना एक एग्जांपल देके ना समझाता हूँ कि यार कि सप्रेशन होता क्या है। देखिए मान लीजिए कि जैसे कि मान लीजिए कि आपका एक घर है, ठीक है, आपके घर में जो है मतलब है ना बहुत सारे है ना चूहे आ गए हैं, ठीक है, और आप है ना उन चूहों से बहुत ज़्यादा परेशान हैं। तो आपने क्या किया कि आपने उन चूहों को भगाने के लिए दो तरीके थे, एक तो आप है ना खुद भगा सकते थे, है ना, तो एक है ये कि आपने है ना खुद भगाने के बजाय जो है आपने क्या किया, एक सांप लेके आए और उस सांप को जो है ना अपने घर में छोड़ दिया। तो अब उससे क्या हुआ कि चूहे तो भाग गए, ठीक है, लेकिन अब क्या हुआ कि अब आपके घर में है ना एक सांप भी रहने लगा, ठीक है। तो यानी कि अब आप इस जो आपका घर है उसको मानिए बॉडी, है ना, और जो है चूहे थे उसको मानिए कोई डिजीज, ठीक है। अब फिक्स्ड प्रिंसिपल देखिए ये दो तरीके के थे, है ना। एक तरीका था जो पहला फिक्स्ड प्रिंसिपल जो था कि भाई वो आपको है ना खुद भगा सकते थे, जो कि मान लीजिए होम्योपैथिक तरीका कि किसी भी डिजीज़ को हम लोग होम्योपैथिकली है ना निकाल सकते थे। यानी एक था कि विदाउट फिक्स्ड प्रिंसिपल, यानी कि हमने क्या किया कि एक दूसरी डिजीज़ को मतलब है ना उसको निकालने के लिए किसी ऐसी चीज़ का यूज़ किया कि है ना जिससे जो फिक्स प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करता था। अब इससे क्या हुआ कि एक नई डिजीज, हमने पहली डिजीज़ को भगाने के लिए फोर्सफुली, फोर्सफुली हमने चूहों को भगाने के लिए है ना वहाँ पे एक सांप को डाल दिया, यानी कि चूहे तो भाग गए लेकिन हमने वहाँ पे है ना एक नई डिजीज है ना पैदा कर दी, यानी कि सांप को है ना हमने वहाँ डाल दिया, ठीक है। तो यही जो पूरा प्रोसेस है, यानी फोर्सफुली और removing the present disease manifestation है ना by any other means other than fixed principle at the cost of new disease, यही कहलाता है सप्रेशन, ठीक है। सप्रेशन क्या करता है कि सप्रेशन जो होता है वो डाइवर्ट कर देता है the disease manifestation from least important organ to the most important organ. देखो सप्रेशन में क्या होता है कि जो डिजीज होती है वो लीस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन से है ना मतलब, अ, डाइवर्ट होके मोस्ट इंपॉर्टेंट ऑर्गन्स में चली जाती है।
ठीक है, यानी कि जब हम लोग उसको फोर्सफुली है ना रिमूव करने की है ना कोशिश करते हैं तो जो डिजीज क्या होती है वो हमारे मोर मान लीजिए जो एक्सटर्नल है तो वो हमारे लेस वाइटल ऑर्गन्स में है अगर, तो वो हमारे अंदर चली जाती है मोर वाइटल ऑर्गन्स में, ठीक है, ये होता है सप्रेशन में, ठीक है। दूसरी चीज़ सप्रेशन में क्या होता है कि जो सप्रेशन जो होता है वो रिवर्स ऑर्डर में होता है, in the Hering law of cure के रिवर्स ऑर्डर में होता है, ठीक है। मैं थोड़ा सा बता देता हूँ कि हेरिंग लॉ ऑफ क्योर क्या होता है, ठीक है। हेरिंग लॉ ऑफ क्योर होता है वो एक बताता है डायरेक्शन ऑफ क्योर, ठीक है, यानी कि क्योर जो होगी वो किस तरीके से होगी या किस डायरेक्शन में होगी, ठीक है। तो वैसे तो ये लोग ये चीज़ है ना हेरिंग लॉ ऑफ क्योर आप आगे पढ़ेंगे, लेकिन मैं तभी थोड़ा सा एक एक्सप्लेन कर देता हूँ कि हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर क्या होता है। पहली चीज़, हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर एक कंपास की तरीके काम करता है जो कि डायरेक्शन ऑफ क्योर बताता है। दूसरी चीज़, हेरिंग्स लॉ जो है ना चार प्रिंसिपल्स को फॉलो करता है, ठीक है। चार कौन कौन से? पहली चीज़, हेरिंग्स लॉ के अकॉर्डिंग जो क्योर होता है वो होता है फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी, ठीक है। सेंटर टू पेरिफेरी मतलब यानी कि अंदर से बाहर की तरफ जो है ना हमें है ना क्योर जो देखने को मिलेगा वो अंदर से है ना बाहर की तरफ है ना देखने को मिलेगा, पहली चीज। दूसरी चीज हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर में क्या होता है कि फ्रॉम अपवर्ड टू डाउनवर्ड, ठीक है, यानी ऊपर से नीचे की तरफ है ना देखने को मिलेगा, ठीक है, मिलना चाहिए, है ना। और तीसरा जो क्या होता है, from more vital organs to less vital organs, यानी कि क्योर जो है सबसे पहले मोर वाइटल ऑर्गन्स से होगा, फिर देन फिर है ना मोर वाइटल ऑर्गन जो होंगे वो पहले क्योर होंगे, देन फिर लेस वाइटल ऑर्गन, ठीक है। चौथा क्या है, from the reverse order of their appearance according to Hering law of cure, यानी कि जो सिम्टम्स जो है वो सबसे बाद में आए थे, जैसे जो सिम्टम सबसे पहले आए थे वो सिम्टम सबसे बाद में ठीक होंगे, और जो सिम्टम सबसे बाद में आए थे वो सिम्टम सबसे पहले ठीक होंगे, ठीक है। तो ये है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर। मैं थोड़ा सा एक और दोबारा से मैं इस चीज़ को थोड़ा सा और इन्हेंस कर देता हूँ कि देखो, जैसे हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर में हमने पढ़ा था ना कि फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी, तो फ्रॉम सेंटर टू पेरिफेरी में इस वजह से है क्योंकि देखिए हमारी बॉडी में जो सेंटर में अंदर की साइड कौन से ऑर्गन होते हैं जो मोर वाइटल ऑर्गन्स होते हैं, ठीक है। तो जो क्योर होती है ना वो इस चीज़ पे रहती है कि भाई जो हमारे ज़्यादा ज़रूरी ऑर्गन्स हैं जीवन के लिए, जो हमारी लाइफ के लिए ज़्यादा ज़रूरी ऑर्गन्स हैं, मोर वाइटल ऑर्गन्स हैं जो अंदर हैं, सबसे पहले वो क्योर होते हैं, ठीक है। देन फिर है ना लेस वाइटल ऑर्गन जो कम ज़रूरी हैं, ठीक है। तो ये होता है centre to periphery. From upward to downward, upward to downward कैसे? देखिए जो हमारे मोर वाइटल ऑर्गन्स में वहाँ पे क्या है, जैसे ब्रेन है हमारा, ठीक है, हमारा हार्ट है, लंग्स है, ये हमारे मेन है, है ना। और जो हमारी एक्सट्रीमिटीज़ वगैरह हैं वो हमारे लिए उतनी ज़्यादा, मतलब लाइफ के लिए उतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, मतलब उतना नहीं है जितना हमारे ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए अगर हमारी एक्सट्रीमिटीज़ नहीं भी होंगी, है ना, कट आउट भी जाएंगी ना, तो भी हमारी लाइफ चलेगी, हम जिंदा रहेंगे। हमारी किडनी मान लो एक ख़राब भी हो जाती तो भी हम जिंदा रहेंगे, हम चलेंगे, ठीक है, इस तरीके से। तो यानी कि फ्रॉम अपवर्ड टू डाउनवर्ड होता है, ठीक है। तीसरा जो रहता है कि आ, आ, तीसरा रहता है From more vital organs to less vital organ, ठीक है। तो ये इस वजह से कि जो हमारे क्योर जो होती है वो हमारे सबसे पहले क्या रहता है कि जो उस चीज़ पे है ना वर्क करती है कि भाई जो हमारी लाइफ के लिए सबसे ज़्यादा असेंशियल है, यानी हमारे मोर वाइटल ऑर्गन्स, तो हमारे मोर वाइटल ऑर्गन्स को पहले क्योर करती है, देन फिर लेस वाइटल ऑर्गन्स को, ठीक है। एंड जो लास्ट था from the reverse order of their appearance, यानी कि जो सबसे आ, सबसे पहले आया था सिम्टम है ना वो सबसे बाद में क्योर होगा, और जो सबसे बाद में आया था वो सबसे पहले क्योर होता है, ठीक है। तो ये था हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर, और जो सप्रेशन है वो रिवर्स ऑर्डर फॉलो करता है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर का, ठीक है। तो ये है। अब देखो सप्रेशन, अब हम आगे देखते हैं कि सप्रेशन जो है हार्मफुल कैसे है। तो एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं कि सप्रेशन कैसे हार्मफुल है। देखो जैसे कि इसमें पहला एग्जाम्पल है हार्मफुल इफेक्ट्स ऑफ सप्रेशन का, कि अगर हम लोग है ना स्किन इरप्शंस को है ना सप्रेस करते हैं तो है ना वहाँ पे लेटर ईयर्स में हमें एस्थमा भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। ये चीज़ आप याद रखिएगा कि ऐसा देखने को मिल सकता है कि स्किन इरप्शंस को हम लोग है ना अगर लंबे टाइम तक सप्रेस करते हैं तो हमें आने वाले वक्त में है ना अस्थमा भी देखने को मिल सकता है, ऐसा देखा गया है, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल जैसे कि है ना कि foul sweat, foul foot sweat, यानी कि जो पैरों का जो पसीना होता है उसको अगर हम लोग है ना बहुत ज़्यादा टाइम तक है ना सप्रेस है ना करते हैं तो हमें न्यूरोलॉजिक हेडेक भी है ना देखने को मिल सकता है आने वाले सालों में, और ऐसा देखा गया है, ठीक है। इसी तरीके से है ना ओटाइटिस जो है उसकी जगह पे है ना ओटाइटिस को सप्रेस करने पे है ना हमें है ना फेशियल न्यूराल्जिया है ना देखने को मिला है, ठीक है। तो इस तरीके से हमें सप्रेशन की वजह से हमें कई सारी जो दूसरी डिजीज़ है ना इन लेटर ईयर्स हमें देखने को मिली हैं या मिल सकती हैं। अब कई लोगों का क्वेश्चन होगा कि है ना वहाँ पे कि बॉस है ना स्किन इरप्शंस की वजह से सप्रेस करने की वजह से अस्थमा देखने को कैसे मिल सकता है, ठीक है। तो अब मैं इसको थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ। देखिए जैसे कि मान लीजिए स्किन इरप्शंस क्या से होते हैं, स्किन इरप्शंस होते हैं भाई मियाज्म की वजह से, मान लीजिए है ना सोरा मियाज्म की वजह से होता है ना इच, है ना। तो सोरा मियाज्म जो है अपने प्राइमरी मैनिफेस्टेशन है ना हमें दे रहा है स्किन इरप्शंस के रूप में, ठीक है। तो अब क्या है कि भाई स्किन इरप्शंस के रूप में दे रहा है, अब हमने उसको सप्रेस कर दिया, तो जो सोरा मियाज्म थी, सोरा मियाज्म जो है हियरिंग्स लॉ के अकॉर्डिंग, सॉरी हियरिंग्स लॉ के अपोजिट है ना, क्या था कि हियरिंग्स लॉ की ओर क्या था कि अंदर से बाहर की ओर होगा, तो उसके अपोजिट चली गई, वो बाहर से अंदर चली गई है ना। तो जो सोरा मियाज्म है वो अंदर की तरफ है ना चली गई, मोर वाइटल ऑर्गन्स पे चली गई है ना। मोर वाइटल ऑर्गन्स में जाके वो वहाँ पे लेटेंट फॉर्म में हो गई है ना, उसको हमने सप्रेस कर दिया तो वहाँ पे फिर वो लेटेंट फॉर्म में जो है आ, अंदर चली गई, ठीक है। अब वहाँ पे वो लेटेंट फॉर्म में रही फिर, ठीक है। अब वो लेटेंट फॉर्म में अब उसने क्या किया, कुछ टाइम के बाद उसने अपने सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस आना शुरू कर दिए, ठीक है। सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस मतलब क्या शुरू कर दिए कि माई उसने जो पहले स्किन की जो इरप्शंस हो रही थी, अब उसने क्या किया कि उसने लंग्स पे मान लो करना शुरू कर दिया या किसी और पे करना शुरू कर दिया ऑर्गन पे, तो वो सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस है ना उसने दिखाना शुरू कर दिया। या फिर मान लो जो सोरा मियाज्म थी है ना वो ज़्यादा सप्रेशन की वजह से वो चेंज हो गई, वो मान लो सिफिलिस में चेंज हो गई है ना, साइकोसिस में चेंज हो गई, सोरोसिफिलिटिक में चेंज हो गई। तो due to changement of miasm भी हमें है ना अलग अलग तरीके के है ना सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस है ना देखने को मिलते हैं, इसी वजह से हमें एक चीज़ के सप्रेशन से दूसरी तरीके की है ना डिजीज़ हो जाती है, ठीक है। तो यही होता है सप्रेशन में, मुझे लगता है आप लोगों को समझ में आया होगा। देन फिर हम लोग है ना देखते हैं कि इंपॉर्टेंस ऑफ सप्रेशन, ठीक है, मतलब है ना इंपॉर्टेंस ऑफ सप्रेशन में कि सप्रेशन का सिंपल सी चीज़ यही है कि भाई सप्रेशन कहाँ कहाँ या सप्रेशन का रोल क्या है, ठीक है, इस तरीके की चीज़ें। कोई सप्रेशन इंपॉर्टेंस का मतलब ये ना समझिएगा कि है ना कि सप्रेशन ज़रूरी है किसी चीज़ के लिए, ठीक है। अब सुनिए देखो, as a result of suppression the disease, देखो सप्रेशन की वजह से क्या होता है कि जो डिजीज होती है ना वो एक पार्ट ऑफ द बॉडी से दूसरे पार्ट ऑफ द बॉडी में चली जाती है। भाई मान लो स्किन से चली गई लंग्स में कहीं, मतलब या फिर हार्ट में चली गई, या किसी और पार्ट में चली गई, बॉडी के लिवर में चली गई, किडनी में चली गई, एसेट्रा एसेट्रा, ठीक है। तो मतलब क्या होता है कि एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में है ना डिजीज जो होती है चली जाती है ड्यू टू सप्रेशन। और वही है कि है ना ये टोटली अगेंस्ट है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर के, तो इसी वजह से सप्रेशन को जो है अच्छा नहीं माना जाता, ठीक। आगे क्या है, आगे इसमें दिया हुआ है कि होम्योपैथी जो है वो बिलीव, ये लाइन इंपॉर्टेंट है ध्यान रखिएगा, होम्योपैथी जो है वो बिलीव करती है साइकोसोमैटिक कॉजेज ऑफ डिजीज पे, ठीक है। अब मैं इसमें बताता हूँ कि साइकोसोमैटिक कॉज ऑफ डिजीज क्या होता है। देखो साइकोसोमैटिक, साइको मतलब जो होता है हमारा माइंड, और सोमैटिक जो होती है हमारी है ना फिजिकल बॉडी, ठीक है। तो होम्योपैथी जो होती है वो है ना इस चीज़ पे है ना बिलीव करती, थोड़ा है ना, है ना, होम्योपैथी जो है इस चीज़ पे बिलीव करती है कि जो है ना जो हमारी माइंड होता है ना, हमारी माइंड की जो चीज़ें होती है ना वो हमारी हमारी माइंड की प्रॉब्लम्स है, हमारी माइंड की चीज़ें, जो भी हमारे इमोशंस होते हैं या थॉट्स होते हैं कुछ भी, वो हमारी फिजिकल बॉडी जो होती है ना उसको भी अफेक्ट करते हैं, ठीक है। तो ये है इसका साइकोसोमैटिक वर्ड का मतलब। तो होम्योपैथी बिलीव करती है साइकोसोमैटिक कॉजेज ऑफ डिजीज, यानी कि जो हमारे मेंटल्स होते हैं, हमारे इमोशंस या फिर कुछ भी थॉट्स वगैरह, वो हमारी जो फिजिकल बॉडी है उसको भी है ना अफेक्ट करते हैं, उसमें भी डिजीज कॉज, यानी कि हम लोग अपने अगर इमोशंस वगैरह को है ना ज़्यादा सप्रेस करते हैं, एंगर को सप्रेस करते हैं किसी चीज़ को, तो वो क्या रहता है कि आ, हमारी जो सोमैटिक बॉडी होती है उसको भी अफेक्ट करता है in the form of disease, ठीक है। तो आगे इसमें लिखा हुआ है कि हाँ इमोशन भी जो होते हैं वो कई सारी तरीके की है ना एलिमेंट्स के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, सप्रेशन ऑफ इमोशन। जैसे कि अगर आप ज़्यादा इमोशन सप्रेस करते हैं तो वो एलिमेंट्स आपको ऐसी देखने को मिल सकती हैं, जैसे कि साइकोटिक, साइकोन्यूरोटिक, साइकोसोमैटिक प्रॉब्लम्स भी आपको है ना देखने को मिल सकती हैं, ठीक है। अब क्या है कि जब देखिए हम सबसे पहले जब भी हम लोग केस टेकिंग करते हैं तो हमें ये चीज़ है ना आइडेंटिफाई करनी होती है कि इमोशनल साइड ऑफ टोटलिटी, ठीक है, ये देखनी होती है। और दूसरी चीज़ हमें फाइंड आउट करनी होती है कि नर्चर और सप्रेशन, यानी कि सप्रेशन किस तरीके से किया गया है, तभी हम लोग क्या रहता है कि एक सिमिलिमम मेडी सिलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ है ना ये होती है, क्या चीज़, हाँ, तो सबसे पहली चीज़ है ना ये होती है कि जैसे कि हम लोग है ना पेशेंट का, तभी तो हम लोग पूछते हैं कि अच्छा ये बताइए कि आपको गुस्सा ज़्यादा आता है कि है ना मतलब है ना कम आता है, आप जो है रोते हैं नहीं रोते। हम लोग पहले ये पता करते हैं कि वो इमोशनली कैसा है, क्योंकि उसके जो इमोशंस है ना उसकी फिजिकल बॉडी को अफेक्ट करते हैं, तो हम लोग पहले तो उसका पता करते हैं ना।
दूसरी चीज़ हम लोग ये पता करते हैं कि उसने सप्रेशन किस तरीके का किया है। मान लो जैसे कि ये है कि हमने ये पता चला कि कोई लेडी है, अब उसको मान लो है ना उसको कोई लड़ाई झगड़ा होता है उसके घर में, तो वो क्या करती है कि वो चिल्लाती नहीं है, वो अपने ही अंदर है ना दबाए रखती है, है ना, वो बोलती नहीं है, अपने ही अंदर रखी रहती है, रखी रहती है। तो इसकी वजह से उसका जो सप्रेशन कैसा है कि वो किसी को बता नहीं रही है इस, तो मतलब यह वो जिस भी तरीके से सप्रेस करिए, तो हम लोग किस तरीके से सप्रेस किया है, उसका नेचर कैसा है, तो उसके बेसिस पे कि हाँ इसने इस तरीके से सप्रेस किया, इसकी वजह से इसको ये वाली डिजीज़ हुई है, है ना। तो हम लोगों के लिए ये चीज़ ज़रूरी है कि नेचर ऑफ सप्रेशन भी पता करें, तभी क्या होता है इन दोनों को मिला के जो एक होम्योपैथिक फिजिशियन होता है वो एक परफेक्ट सिमिलिमम रेमेडी सिलेक्ट कर देता है, ठीक है। तो ये है। Then आगे हम देखते हैं उसमें है कि टाइप्स ऑफ सप्रेशन, ठीक है। सप्रेशन दो टाइप का होता है बेसिकली, एक होता है नेचुरल सप्रेशन और एक होता है आर्टिफिशियल सप्रेशन। हम बात करते हैं कि नेचुरल सप्रेशन क्या होता है। देखो नेचुरल सप्रेशन क्या होता है, नेचुरल सप्रेशन एक टाइप ऑफ सप्रेशन होता है जो कि नेचुरल एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से होता है, ठीक है। पहली चीज़ नेचुरल सप्रेशन जो होता है वो नेचुरल एक्सटर्नल फैक्टर्स की वजह से होता है और वो नॉर्मल फंक्शन जो होते हैं वाइटल फोर्स के उनको जो है सप्रेस करता है, ठीक है। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट टर्म है वो है नेचुरल एक्सटर्नल फैक्टर की वजह से। अब नेचुरल एक्सटर्नल फैक्टर क्या होते हैं, देखो नेचुरल एक्सटर्नल फैक्टर वो होते हैं जो कि नेचर में मतलब है ना नेचुरली प्रेजेंट होते हैं, है ना। तो जो नेचुरली प्रेजेंट एक्सटर्नल फैक्टर्स होते हैं उनकी वजह से जो सप्रेशन होता है उसको कहते हैं नेचुरल सप्रेशन, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पे जैसे कि एक एग्जाम्पल है यहाँ पे कि menstruation check by extreme cold bathing, lochia stopped after catching cold etcetera. यानी कि मान लो किसी की जो किसी को मेंस्ट्रुएशन हो रहा हो, ठीक है, अब उसने है ना बहुत ज़्यादा ठंडे पानी से है ना नहा लिया, है ना, है ना, तो उसने बहुत ज़्यादा है ना ठंडे पानी से नहा लिया, तो अब क्या है कि उस बहुत ज़्यादा ठंडे पानी की से नहाने की वजह से ना उसको मेंस्ट्रुएशन जो थे वो सप्रेस हो गए, ठीक है। तो इसको कहते हैं नेचुरल सप्रेशन। अब क्यों? क्योंकि भाई जो फैक्टर था, एक्सटर्नल फैक्टर था, यानी कि कोल्ड बाथिंग, वो कैसा था, नेचुरल था ना, तो है ना इसकी वजह से हो गया, तो इसको कहते हैं नेचुरल सप्रेशन, ठीक है। और एच ए रॉबर्ट्स ने कहा है कि condition like shell shock, fright, fear, excessive joy etcetera etcetera. यानी कि एच ए रॉबर्ट्स का कहना था कि डर है ना, घबराहट, बहुत ज़्यादा खुशी, बहुत ज़्यादा मतलब है ना किसी चीज़ की चाहत वगैरह, मतलब डिफरेंट डिफरेंट चीज़ जो है ना, ब्रेकअप, ये वो हर तरीके की चीज़ वो कहीं ना कहीं जो होती है वो हमारी बॉडी को जो है ना अफेक्ट करती है, ठीक है। आगे इसमें लिखा है कि not only affect profoundly the single individual, देखो यानी कि ये सारी की सारी चीज़ें हमारी बॉडी को अफेक्ट करती हैं, ये सारे के सारे इमोशंस हमारी बॉडी को अफेक्ट करते हैं। और उसके साथ उन्होंने ये भी कहा था एच ए रॉबर्ट्स ने कि ये सिर्फ एक सिंगल इंडिविजुअल को अफेक्ट नहीं करता, है ना, मतलब ये आगे भी जनरेशन में जाता रहता है। मान लो कि एक फीमेल है, उस फीमेल ने बहुत ज़्यादा अपने इमोशंस को है ना सप्रेस किया है, है ना, तो बहुत ज़्यादा उसने इमोशंस को जब सप्रेस किया है तो फिर क्या रहता है कि वो उसका जो सप्रेशन जो होता है ना वो जो उसका सप्रेशन की वजह से जो उसकी मियाज्म में जो चेंज आता है ना, वो फिर क्या होता है, वो नेक्स्ट जनरेशन को भी अफेक्ट करता है, यानी मदर से जो है ना मतलब उसके बेबी में भी है ना वो मियाज्म फिर चली जाती है उसी तरीके से, ठीक है। तो यानी कि जो उसका सप्रेशन है वो आने वाली जनरेशन्स को भी अफेक्ट करता है। Then है ना उसमें इसमें आगे क्या लिखा गया है कि जैसे कि जो इन क्रॉनिक डिजीज़, ठीक है, जो क्रॉनिक डिजीज़ जो थी हैनीमैन है ना, क्रॉनिक डिजीज़ में हैनीमैन ने बोला था कि जो प्राइमरी मैनिफेस्टेशंस ऑफ सोरा जो होती हैं, प्राइमरी मैनिफेस्टेशंस क्या होती हैं सोरा की, स्किन एरप्शंस होती हैं, सोरा को इच मियाज्म भी कहते हैं। आपको है ना मैं थोड़ा सा आगे बताऊंगा कि जो है ना कि मियाज्म के बारे में कि सोरा क्या होता है, सिफिलिस क्या होता है, साइकोसिस क्या होता है, ठीक है। तो इसमें यही चीज़ कहा गया है कि जो प्राइमरी मैनिफेस्टेशंस ऑफ सोरा जो होती है, यानी कि जो स्किन एरप्शंस होती है, है ना, उनको जब हम can sometimes है ना वो भी सप्रेस हो जाती हैं कभी कभी है ना नेचुरल कॉजेज़ की वजह से, ठीक है। तो प्राइमरी मैनिफेस्टेशन ऑफ सोरा जब है ना सप्रेस हो जाती है नेचुरल कॉज की वजह से, तो फिर वो क्या होता है कि जो प्राइमरी जो प्राइमरी सोरा होती है वो लेटेंट सोरा में है ना बदल जाती है। अब लेटेंट सोरा क्या होती है? लेटेंट सोरा वो होती है कि भाई सोरा जो है वो अंदर चली गई, सोरा मियाज्म जो है वो हमारी बॉडी में अंदर चली गई और फिर वो लेटेंट फॉर्म में है, मतलब यानी कि वो शांत हो गई है एकदम के लिए, कुछ टाइम के लिए वो मतलब एकदम शांत बैठ गई है, सो गई है, ठीक है। तो लेटेंट है, इनएक्टिव फॉर्म में है, ठीक है। और तो यही है कि जब प्राइमरी मैनिफेस्टेशन जो होती है जो चेंज हो जाती है या तो फिर लेटेंट सोरा में सप्रेशन की वजह से है ना, और या तो फिर क्या रहता है कि वो अंदर जाके है ना वो सेकेंडरी मैनिफेस्टेशन शो करने लग जाती है। यानी प्राइमरी सोरा को जब हमने सप्रेस किया तो उसने क्या किया कि सोरा की अंदर चली गई और वहां पे जाके उसने सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस है ना शुरू कर दिए। सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस का मतलब यह है कि उसने डिफरेंट डिफरेंट टाइप नई तरीके की है ना डिजीज पैदा करनी शुरू कर दी, है ना, नए सिम्टम्स है ना देने शुरू कर दिए, ठीक है। इवन बाय एनवायरमेंटल चेंजेस, यानी कि इसमें वही चीज़ है कि भाई एनवायरमेंटल चेंजेस वगैरह सर्दी गर्मी इन सबसे भी जो है सप्रेशन हो जाता है कभी कभी, है ना, नेचुरल सप्रेशन, ठीक है। आगे क्या लिखा हुआ है? आगे लिखा हुआ है कि आ, ना देखो, हाँ, जब होम्योपैथिक फिजिशियन जो होता है वो डील कर रहा है नेचुरली सप्रेस्ड केस से, यानी कि कि भाई किसी केस को देख रहा है कि उसमें नेचुरल सप्रेशन हुआ है, तो फिर उसमें क्या है कि जो सिमिलिमम रेमेडी है ना वो कवर करेगी both the suppression in the totality, दोनों को कवर करती है। मैं देखो इसका मतलब बता दूं, इसका मतलब ये है कि मान लो कोई फिजिशियन जो है वो नेचुरली है ना सप्रेस्ड है ना केस को देख रहा है, तो क्या रहेगा कि जो उसका सिमिलिमम रेमेडी है ना वो जो प्रेजेंट टाइम के सिम्टम है उसको भी है ना ठीक करेगा, और जो सप्रेशन की वजह से जो है ना मतलब है ना उसमें दिक्कतें आई थी वो उसको भी ठीक करेगा। कौन? सिमिलिमम रेमेडी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है? आगे है आर्टिफिशियल सप्रेशन। अब आर्टिफिशियल सप्रेशन क्या होता है मैं थोड़ा बताता हूँ। आर्टिफिशियल सप्रेशन क्या होता है कि वो आर्टिफिशियल मीन्स की वजह से होता है। अभी हमने पढ़ा था कि नेचुरल चीज़ों की वजह से जो सप्रेशन होता है वो होता है नेचुरल सप्रेशन, है ना। आर्टिफिशियल सप्रेशन जो होता है वो होता है कि आर्टिफिशियल मीन्स की वजह से जो सप्रेशन होता है वो होता है आर्टिफिशियल सप्रेशन, ठीक है। आर्टिफिशियल मीन्स जैसे कि पहला Artificial suppression by external application, यानी कि हमने जो एक्सटर्नल एप्लीकेशंस की वजह से है ना वही सप्रेशन हुआ। जैसे कि मान लो हमारे है ना रैशेज होते हैं, तो रैशेज में हम लोग क्या करते हैं कि ट्यूब लगाने लग जाते हैं ना, जो होते हैं मतलब रैशेज के लिए ट्यूब आते हैं ना, तो एक्सटर्नल एप्लीकेशंस है ना करने लगे। तो उन्हें एक्सटर्नल एप्लीकेशंस की वजह से क्या होता है कि वो जो रैशेज होती है, इच होती है, वो सप्रेस्ड हो जाती है, ठीक है। तो ये है artificial suppression, suppression by external application, ठीक है। दूसरा है artificial suppression by harmful internal treatment, यानी कि uh, जो हमने इंटरनल ट्रीटमेंट्स थे, मतलब है ना कुछ ऐसी दवाई खाई है ना बहुत सारी है ना, उसकी वजह से है ना वहाँ पे सप्रेशन हो गया। भाई अंदर हमारे कोई दवाई मतलब है ना डिजीज चल रही थी, हमने एलोपैथिक खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं ना, कुछ ऐसी चीज़ें जिसकी वजह से क्या होता है कि जो इंटरनल जो था ना, मतलब इंटरनली जो हमारी डिजीज़ है ना वो सप्रेस्ड हो गई, ठीक है। तीसरा क्या है, तीसरा है कि भाई artificial suppression of natural secretion of the body, है ना। तीसरे टाइप का सप्रेशन क्या है आर्टिफिशियल, कि भाई नेचुरल सिक्रीशन जो थे हमारी बॉडी के, जैसे कि हमारा स्वेट था, है ना, या फिर मान लो कोई और भी मेंसेस वगैरह या कुछ भी, तो भाई हमने दवाइयाँ खा खा के है ना उसको सप्रेस कर लिया मेंसेस वगैरह को, या फिर जो हमारा स्वेट था है ना, तो भाई स्वेट को ये लिया हमने ढेर सारा पाउडर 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 है ना लगा के कि भाई पसीना ही ना निकले, है ना। तो या फिर है ना कि भाई ढेर सारे एसी में है ना वहाँ पे बैठ के कि भाई पसीना निकले ही ना, तो हमने जो नेचुरल सिक्रीशंस थे उनको सप्रेस कर लिया आर्टिफिशियल मीन्स से, ठीक। चौथा आर्टिफिशियल सप्रेशन क्या है कि artificial suppression by surgical removal of disturbing organ, ठीक है। भाई मान लो कि आ, हमें कोई प्रॉब्लम है ना दे रहा था, मान लो हमारी अपेंडिक्स थी, है ना, वो प्रॉब्लम दे रही थी, हमने अपेंडिक्स कटवा दी। हमारे गॉल में स्टोन हो गया था गॉल ब्लैडर में, तो हमने अपना पूरा गॉल ब्लैडर जो है ना वहाँ पे है ना मतलब है ना कटवा दिया, ठीक है। मान लो हमारे कोई और पार्ट में ना दिक्कत हो रही थी, हमने वो कटवा दिया, पूरा सर्जिकल रिमूवल करवा दिया, ठीक है। तो उसकी वजह से जो आर्टिफिशियल सप्रेशन हुआ, ठीक है, तो वो भी आता है आर्टिफिशियल सप्रेशन में, ठीक है। मुझे लगता है मैं अभी तक समझा पा रहा हूँ। और ये then फिर आगे हम लोग देखते हैं सबसे पहले वाले को अब डिटेल में देखते हैं कि artificial suppression by external application, ठीक है। अब समझते हैं इसको डिटेल में कि एक्सटर्नल एप्लीकेशन से कैसे होता है आर्टिफिशियल सप्रेशन, ठीक है। तो इसमें भी वही दिया गया है कि जैसे कि हम लोग अपनी डे टू डे प्रैक्टिस में देखते हैं कि जो स्किन मैनिफेस्टेशंस ऑफ एक्जिमा होते हैं वो सप्रेस कर दिए जाते हैं एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशन से, जैसे कि ऑइंटमेंट, लिनिमेंट एटसेट्रा, ठीक है, बाय एलोपैथिक फिजिशियन। मतलब वही है ना कि आपके स्किन रैशेज होते हैं, आपने एलोपैथिक फिजिशियन ने भाई वो ट्यूब व्यूब दे देता है, ऑइंटमेंट दे देता है, लिनिमेंट दे देता है, और आप भाई वो लगाए जा रहे हैं, लगाए जा रहे हैं। तो क्या रहता है इसमें कि जो मियाज में है, miasm is robbed by its external manifestation, it is forced to take inward direction, ठीक है। अब देखो मियाज्म ने क्या किया कि भाई मियाज्म जो है उसने है ना ये चीज़ बताई, अपना दिखाया स्किन पे कि भैया मैं तो बीमार हूँ, है ना। उसने ये साइन एंड सिम्टम्स दिखाए कि भैया मैं बीमार हूँ, जो है भाई मेरी है ना क्योर करो, है ना। अब तुमने क्या किया, तुमने उसने जो सिम्टम्स है ना दिखाए कि ये देखो डॉक्टर साहब जो है मैं उसने मान लो कि आपको एक कार्ड दिया जिस कार्ड में लिखा हुआ था कि डॉक्टर साहब मैं बीमार हूँ, मियाज्म ने, ठीक। अब क्या किया डॉक्टर साहब ने, क्या किया कि डॉक्टर साहब ने ये किया कि भाई ठीक है, उस कार्ड जो आपको दिया, आपने डॉक्टर साहब ने क्या किया कि उस कार्ड को चुपचाप से जो है ना मतलब उठाया और जो है अपनी टेबल के नीचे अपने ड्रॉर में डाल दिया, ठीक है, कि बस ठीक है, मतलब यानी कि जो उसकी एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशंस थी उसको जो है ना दबा दिया, ठीक। अब क्या हुआ भाई, अब भाई मरीज तो परेशान है, है ना, तो अब क्या हुआ कि जो डिजीज थी ना वो और अंदर की भाई वो तो ठीक नहीं हो रही, उसने कहा कि डॉक्टर साहब ने तो इग्नोर कर दिया, तो लाओ अब जो है मैं अंदर चली जाती हूँ, है ना, तो डिजीज फिर है ना इनवर्ट डायरेक्शन में चली गई कि डॉक्टर साहब तो कुछ नहीं कर रहे, लाओ जो है ना अब और ज़्यादा है ना वो डिजीज है ना फैल जाएगी, है ना। तो ये है, हाँ, थक गया मैं, ठीक है। By such treatments cure is not possible as a miasm is not eradicated from the body. अब क्या है कि भाई ऐसे ट्रीटमेंट की वजह से क्योर तो पॉसिबल होगा नहीं, क्योंकि क्या किया आपने, सिर्फ जो है ना मियाज्म को तो खत्म नहीं किया, आपने सिर्फ क्या किया कि जो उसकी एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशंस थी उसको वहां पे गायब कर दिया, ठीक है। अब डिजीज तो वैसी की वैसी रहेगी ना। मान लो इस तरीके से कि कोई घर की दीवार है, अब उसमें भाई मान लो सीलन आ गई, अब आपने क्या किया कि है ना सीलन आ, मान लीजिए आपकी मम्मी ने कहा कि है ना बेटा सीलन आ गई है, है ना दीवार में, आपने क्या किया, आपने उस पर है ना एक पुट्टी मार दी, उस पर बिना कुछ उसको ठीक किए आपने जो है ना पुट्टी मार दी बस, है ना, और बस कि हाँ ठीक है, अंदर मान लो दीवार में क्रैक्स या कुछ भी थे, आपने कुछ नहीं किया, बस पुट्टी मार दी, मस्त एकदम दीवार चकाचक। तो अब भाई भले ही आपने जो है ना उसके एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशंस को ही गायब किया है, लेकिन डिजीज या जो मियाज्म है वो एज it is थी। अब क्या है कि वो क्रैक्स अंदर ही हैं और वो बढ़ेंगे और जो है आगे क्या होगा कि दीवार टूटेगी, घर गिरेगा, एसेट्रा एसेट्रा। तो यही होता है फिर भाई सप्रेशन में, ओके। Then फिर आगे क्या है कि the symptom take place inward direction. अब सिम्टम जो है भाई अंदर चले जाएंगे और अंदर चलेंगे, पहले दीवार थोड़ी सी चटकी थी, अब दीवार और अंदर चटक के है ना पूरी दीवार ही टूट जानी है, इन इनवर्ड डायरेक्शन में चली गई। And nervous and psychoneurotic manifestations में रिजल्ट, यानी कि फिर उसके बाद क्या आता है इनवर्ड डायरेक्शन में जाके फिर वो नर्वस और साइकोन्यूरोटिक मैनिफेस्टेशंस है ना देखने को मिलेंगे, वही ना कि भाई अंदर चली है वो और ज़्यादा नुकसान करेगी, ठीक है। आगे लिखा हुआ है कि सच ट्रीटमेंट अगर है ना, ऐसे ट्रीटमेंट को अगर हम लोग लॉन्ग पीरियड तक है ना मतलब है ना रखेंगे तो इससे क्या रहता है कि जो डिजीज़ है ना वो इम्पॉसिबल हो जाती है क्योर करने के लिए, यानी कि प्रोलॉन्ग्ड जो सप्रेशन होता है ना उसकी वजह से क्या होता है कि भाई डिजीज जो होती है वो इम्पॉसिबल हो जाती है क्योर करने के लिए, फिर वो क्योर नहीं होती, ठीक है। इसी वजह से हमें सप्रेशन नहीं करना चाहिए, है ना। एग्जाम्पल के तौर पे जब primary manifestation of psora, syphilis, sycosis जो होते हैं उसके वो हम लोग रिमूव कर देते हैं बाय एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशन या एक्सटर्नल ट्रीटमेंट ऑफ एलोपैथी, तो ये क्या होता है, ये सेकेंडरी मैनिफेस्टेशन है डेवलप करता है। और हर मियाज्म जो होती है of each miasm under different nosological name, और वही है कि मतलब सेकेंडरी मैनिफेस्टेशन जो पैदा करती है वो वो अलग अलग नोसोलॉजिकल नेम्स के दौर मतलब है ना नाम पे होती है। मतलब वही चीज़ है ना कि भाई तुमने वो या तो कोई नई नई डिजीजेस, नई नई नाम की डिजीजेस के तौर पे फिर वो अपनी शो करने लग जाती है सेकेंडरी मैनिफेस्टेशंस, ठीक है।
पॉइंट नंबर टू क्या है, exam point number, example point number two है ना। तो एग्जाम्पल सेकंड क्या है कि सप्रेशन ऑफ एक्जिमा जो है ना भाई, है ना, एक्जिमा का हमने सप्रेशन किया पावरफुल लोकल ऑइंटमेंट से बहुत लंबे टाइम तक, तो फिर भाई हमें एस्थमेटिक मैनिफेस्टेशंस वगैरह देखने को मिल सकती हैं, ठीक है, इस तरीके से। देन है नेक्स्ट हमारा जो कि है artificial suppression by harmful internal treatment. अब क्या है कि इंटरनल ट्रीटमेंट की वजह से, मतलब हमने सप्रेशन किया है कैसे, इंटरनल ट्रीटमेंट से। अब देखो मैं बताता हूँ कैसे इंटरनल ट्रीटमेंट, मतलब कैसे कि भाई बहुत टाइम से मान लो हमें कोई बीमारी थी, अब हमने क्या किया, हम बहुत टाइम से है ना उसके लिए एलोपैथिक मेडिसिन खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, खाए जा रहे हैं, इंटरनल ट्रीटमेंट यानी कि दवाइयों को अंदर खाए जा रहे हैं। तब इससे क्या हो रहा है कि जो सिम्टम्स थे है ना, वो क्या था कि डीपेस्ट वाइटल ऑर्गन में चले गए, है ना भाई। जो सिम्टम थे पहले जो है ना वो क्या थे, बाहर से सप्रेशन किया ना हमने, तो वो सिम्टम कहाँ चले गए, वो हमारे डीपेस्ट चले गए और मोर वाइटल ऑर्गन्स की तरफ चले गए, ठीक है। तो जो natural development of the disease था है ना, वो क्या हुआ, वो डाइवर्ट हो गया, है ना, अदर पार्ट ऑफ, मतलब पहले मान लो डिजीज स्किन पे थी, वो लंग्स पे चली गई, हार्ट पे चली गई या किधर भी चली गई, इस तरीके से, ठीक, ओके। तो आगे क्या है, आगे ये है कि ये क्यों होता है, ये इस वजह से होता है कि जो पावरफुल केमिकल्स जो होते हैं ना, जिनको हमने एज मेडिसिन यूज़ किया था, वो वाइटल फोर्स को कर देते हैं कमज़ोर, ठीक है, वाइटल फोर्स को कर देते हैं कमज़ोर। तो अब वो फिर क्या रहता है कि फिर वो जो मियाज्म है वो अंदर और अंदर और अंदर रहना चली जाती रहती है, ठीक है, ओके। आगे देखो, आगे मैं इंपॉर्टेंट चीज़ बताता हूँ कि आगे इसमें क्या है, ये थर्ड पॉइंट बताता हूँ, ठीक है। वैसे मैं थोड़ा सा ये बता देता हूँ, नॉर्मल तो मोस्ट डेवलपमेंट is most curable. आगे ये जो है इस पॉइंट में कि हैनीमैन ने अपने एफोरिज्म नंबर 75 में बोला है कि these inroads on the human health affected by allopathic non healing art are of all chronic disease the most deplorable and most incurable. मतलब ये है कि जो मास्टर हैनीमैन ने कहा है एफोरिज्म नंबर 75 में कि ये जो हम लोग है ना ट्रीट करते हैं ना एलोपैथिक मेडिसिन से, है ना, ये इतनी बार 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 है ना लंबे टाइम तक, तो क्या करता है कि ये जो डिजीज़ होती है ना उसको इनक्यूरेबल बना देती है, और क्रॉनिक डिजीज़ जो होती है ना क्रॉनिक बना देती है और जो उसको इनक्यूरेबल बना देती है, ठीक है। तो यही है पूरा। अब देन हमारा नेक्स्ट है कि artificial suppression of natural secretion of the body, ठीक है, मतलब यानी कि जो हमारे जो नेचुरल सिक्रीशंस हैं उसको हम है ना सप्रेस करते हैं, तो मतलब है ना क्या होता है, ठीक है। तो अब सुनो, मैं ये जैसे ही पहले बता रखा था इसमें कि ये भी एक तरीके का सप्रेशन होता है। इसमें क्या होता है कि जो हमारे नेचुरल सिक्रीशन होते हैं जैसे उनको है ना सप्रेस करते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पे suppression of perspiration by medicinal powder, यानी कि जो हमारा पसीना वगैरह होता है उसको हम लोग मेडिसिनल पाउडर है ना, डर्मी कूल और कौन कौन से आते हैं, डर्मी कूल और वो दुनिया भर के जो भी आता है नाइसिल एसेट्रा एसेट्रा, इनसे है ना सप्रेस करते हैं, ठीक है। या फिर suppression of menstruation by hormonal है ना डेरिवेटिव्स, यानी भाई मेंस्ट्रुएशन मान लो हो रहा है, मेंस्ट्रुएशन को हम लोग है ना ऐसी गोलियां खा खा के सप्रेस करते हैं जो कि मतलब है ना हार्मोनल होती हैं, है ना। तो इस तरीके से यानी कि जो नेचुरल सिक्रीशंस होती है उनको हम लोग है ना सप्रेस कर रहे हैं।
ठीक, तो उसके बारे में आगे क्या है कि जो मेटाबॉलिक एंड प्रोडक्ट्स जो है ना हमारी बॉडी है ना सिक्रीट करती है उनका है ना थ्रू स्किन है ना, तो हम लोग civilise in the name of civilization है ना, in the name of civilization कि भाई हम तो बहुत सिविलाइज्ड इंसान हैं, हम लोग उनको सप्रेस कर देते हैं बाय आर्टिफिशियल मेथड्स, ठीक है। और ये जो प्रोसेस होता है सप्रेस करने का और एलिमिनेट करने का है ना मेडिकल एंड प्रोडक्ट्स को, तो ये क्या होता है कि बाद में डिस्टर्ब कर देता है हार्मोनी ऑफ द ऑर्गेनिज्म को, ठीक है। और उससे क्या होता है कि डिफेक्ट, कॉन्स्टिट्यूशनल डिफेक्ट है ना इंसान में पैदा हो जाते हैं, ठीक है। अब देखो मैं सिंपल सी चीज़ बता दूँ कि जो है ना ये जो एंड प्रोडक्ट होते हैं मेटाबॉलिक एंड प्रोडक्ट, ये हमारी बॉडी से क्यों बाहर निकलते हैं? क्योंकि वेस्ट प्रोडक्ट होते हैं, गंदगी होती है। अब भाई गंदगी को तुम बाहर नहीं निकलने दोगे, गंदगी को तुम अंदर ही अंदर रखे रहोगे तो सिंपल सी चीज़ है वो तो आपकी बॉडी को गंदा करेंगे ही ना, है ना। बस वही चीज़ है, कॉन्स्टिट्यूशनल डिफेक्ट पैदा कर देते हैं। देन फिर क्या point number four, point number four है कि artificial suppression by surgical removal of disturbing organ. अब इसमें क्या होता है, जैसे कि मैंने पहले ही बताया था कि जो डिस्टर्बिंग ऑर्गन थे आपने जो है ना उनको सर्जिकली रिमूव कर दिया। जैसे कि मान लीजिए आपको टॉन्सिलाइटिस या साइनसाइटिस हो गया, ठीक है, तो वाइटल फोर्स ने तो क्या किया भाई, वाइटल फोर्स अपने आप को एक्सप्रेस कर रही है थ्रू सिलेक्टेड ऑर्गन्स, है ना। भाई वाइटल फोर्स बीमार है, वाइटल फोर्स अपने आप को टॉन्सिल्स के थ्रू है ना बता रही है कि है ना जो है मालिक मैं बीमार हूँ, ठीक है। अब आपने ये किया कि यार मतलब है ना टॉन्सिल्स में दिक्कत हो, ला यार मैं अपने टॉन्सिल्स ही कटवा दूँ, है ना। तो आपने क्या किया कि टॉन्सिल्स ही है ना सर्जिकली है ना रिमूव करा दिए। तो अब इससे क्या हुआ कि भाई जो वाइटल फोर्स थी जो अपने सिम्टम दे रही थी अब वो दे ही नहीं पा रही है, वाइटल फोर्स तो अभी भी डी रेंज है, है ना। सिंपल सी चीज़ है ये, वो तो ठीक थोड़ी ना हुई है ना टॉन्सिल्स के रिमूवल से, है ना। आगे क्या है, as we know the symptoms of inflammation are the outwardly reflected picture of the internally internally deranged body. Sorry मैं अटक जाता हूँ क्योंकि कई बार मुझे इतना जल्दी जल्दी पढ़ाना होता है, तो ये चीज़। अब सुनो कि जो सिम्टम्स होते हैं, जैसे कि हमें मालूम है कि जो इन्फ्लेमेशन होती है, इन्फ्लेमेशन आप सेकेंड ईयर में पैथोलॉजी में पढ़ेंगे, मैं उस चीज़ को तभी छोड़ता हूँ, ठीक है। जो इन्फ्लेमेशन होती है वो क्या होता है, वो आउटवर्डली रिफ्लेक्टेड पिक्चर होती है कि भाई इन्फ्लेमेशन जो होती है हमारी बॉडी पे वो देखने को मिलता है कब, कि वाइटल फोर्स जब हमारी डीरेंज होती है, वाइटल फोर्स हमारी जो बीमार है वो हमारे इन्फ्लेमेशन के तौर पे बता रही है कि मालिक मैं बीमार हूँ, मुझे जो है ठीक करो, मेरा इलाज करो, ठीक है। आगे क्या है कि the surgical section of the tonsils draining and of and draining of sinus, यही है। देखो सर्जिकल रिमूवल ऑफ टॉन्सिल्स हम लोग कर रहे हैं या फिर ड्रेनिंग ऑफ द साइनस कर रहे हैं, तो इससे हम लोग क्या कर रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ जो एंड प्रोडक्ट है ना उससे हम लोग बच रहे हैं और कुछ नहीं कर रहे, उससे डील कर रहे हैं ना, डिजीज को कॉज जो है उसको क्योर नहीं कर रहे, ठीक है। तो ये तो वही चीज़ आ गई ना कि मान लीजिए कि कोई भी दिक्कत है हमारी बॉडी में, ठीक है, हमने मतलब है ना वही कि जो तो दीवार है, दीवार में भाई वहाँ पे कि सीलन आ रही थी, चटकन आ रही थी, है ना, तो हमने क्या किया कि भाई सीलन आ रही है, पपड़ी कर रही है, हमने उससे बचने के लिए क्या किया, सिर्फ और सिर्फ उस पर पुट्टी करा दी, है ना, कि बस हमने ठीक है कि जो एक्सटर्नल मैनिफेस्टेशन है उनको दबा दिया कि हाँ हमारी दीवार खराब नहीं दिखनी चाहिए, हमारी दीवार अच्छी दिखनी चाहिए, है ना। तो इससे कोई मतलब डिजीज थोड़ी ना ठीक होनी है। मेन दिक्कत तो ये थी भाई तुम्हारी दीवार टूटी हुई थी जिससे है ना सीलन आ रही थी, है ना, सिंपल सी चीज़ वही है। तो दीवार तो अभी भी टूटी हुई है, अंदर है ना क्रैक है उसके, सीलन अभी भी आएगी, है ना, और दिक्कत होगी दीवार पूरी टूट के है ना दीवार ही गिर जानी है, ठीक है। तो यही है। तो removing the pathological end product is not the rational treatment, यानी कि जो अगर हम लोग पैथोलॉजिकल एंड प्रोडक्ट को रिमूव कर देंगे तो ये एक तरीके का रेशनल ट्रीटमेंट नहीं है। रेशनल का मतलब क्या होता है? रेशनल का मतलब ये होता है कि जो एक सही, सही मायनों में सही है ना, वो एक रेशनल ट्रीटमेंट नहीं है, आदर्श, आदर्श कह सकते हैं इसको, ठीक है। आगे क्या है कि जो होम्योपैथिक फिजिशियन ही है वही इक्विप्ड होता है कि है ना कि भाई वो हार्मनी ऑफ हेल्थ को दोबारा रिस्टोर कर दे सकता है, है ना, by the process of curing, ठीक है, क्योर, प्रोसेस ऑफ क्यूरिंग से, ठीक है। Never be palliation and suppression, यानी क्योर जो होता है ना वो क्योरिंग एक प्रोसेस होता है क्योर का, वो अलग होता है, तो उससे है ना ठीक करेगा, रिस्टोर करेगा हेल्थ को, है ना। palliation और सप्रेशन से हेल्थ ठीक नहीं होती, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्या है, नेक्स्ट ये है, इसको चलो मैं जल्दी जल्दी समझा देता हूँ। सप्रेशन क्या होता है, दो तरीके होता है, नेचुरल आर्टिफिशियल। नेचुरल में जो होती है भाई नेचुरल तो नेचुरल ही होता है। आर्टिफिशियल क्या होता है, आर्टिफिशियल में चार तरीके होता है, एक्सटर्नल एप्लीकेशन से, इंटरनल ट्रीटमेंट से, है ना, है ना, और नेचुरल सिक्रीशन के बॉडी सप्रेस करने से, और सर्जिकल रिमूवल से, ठीक है। अब हम लोग है ना देखते हैं कि ट्रीटमेंट ऑफ सप्रेस्ड केसेस। अभी तक हमने ये देख लिया कि भाई ठीक है कि सप्रेशन तो ऐसे ऐसे होता है। अब हम लोग है ना ये देखेंगे कि ट्रीटमेंट कैसे होता है सप्रेस्ड केसेस का। मान लो अगर हमारे पास कोई ऐसा केस आया कि हमें सप्रेस्ड केस मिला कि इसमें सप्रेशन इसने किया है, तो हम उसका ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, तो ठीक है वो देखते हैं। पॉइंट नंबर वन ट्रीटमेंट का, ठीक है। केस टेकिंग, देखो सबसे पहली चीज़ तो हम लोग उसकी है ना केस टेकिंग करेंगे और ये पता लगाएंगे कि है ना उस ये सप्रेशन जो है किस तरीके से किया गया है, ठीक है। पेशेंट की लाइफ में किस तरीके से उसने सप्रेस किया, अपना गुस्सा सप्रेस किया, अपनी कोई भी चीज़ सप्रेस की है, वो किस तरीके से की है, ठीक है। वो कैसे पता करेंगे हम लोग उसकी है ना पास्ट के बारे में है ना इंक्वायरी करेंगे कि आपकी पहले आपको कोई दिक्कत थी या नहीं थी, आपको उसकी हर चीज़ के बारे में पता करेंगे, है ना। तो फिर उसके बाद कि हम लोग ये पता, जैसे कि ना पहले क्या दिक्कत थी आपको, कोई पहले बीमारी हुई थी, आपने ना ढेर सारी एलोपैथिक मेडिसिन खा के उसको सप्रेस कर लिया या कुछ भी ऐसा, उसकी ट्रीटमेंट हिस्ट्री है ना पता करेंगे कि आपकी पहली मान लो जो है ना दिक्कत थी तो आपने क्या ट्रीटमेंट कराया था, स्किन के इरप्शन से तो भाई आपने क्या यूज़ किया था, ऐसा ऐसा, मतलब पूरा वो सब करेंगे, ठीक है। तो इससे क्या रहेगा कि हमें ये पता लगेगा कि सप्रेशन किस तरीके का था और तब हम लोग उसका इलाज कर पाएंगे, ठीक। दूसरा ट्रीटमेंट क्या है, सबसे पहली चीज़ तो देखो कि जो फिजिशियन है ना उसको नॉलेज ऑफ पैथोलॉजी होनी चाहिए, नॉलेज ऑफ सर्जरी होनी चाहिए, है ना, नॉलेज ऑफ अलाइड सब्जेक्ट होनी चाहिए, तभी तो वो जज कर पाएगा उसकी कि प्रेजेंट कंडीशन जो है वो क्योरेबल है या नहीं है। अब ये मान लो कि उसको पैथोलॉजी ही नहीं मालूम डिजीज़ की कि डिजीज़ किस तरीके से काम करती है, उसको सर्जरी ही नहीं मालूम सर्जरी के बारे में कि सर्जरी में क्या होता है कैसे होता है, है ना, उसको अलाइड सब्जेक्ट की नॉलेज ही नहीं है, तो कैसे ही है ना कुछ कर पाएगा, वो क्योर तो कर ही नहीं पाएगा ना, सिंपल सी चीज़।
Then क्या है थर्ड ट्रीटमेंट क्या है, थर्ड क्या है कि जो क्यूरेबल केसेस हैं वो सिर्फ और सिर्फ है ना सिमिलिमम रेमेडी से ही है ना ट्रीट हो सकते हैं। ये चीज़ याद रखिए कि जितने भी क्यूरेबल केसेस है ना वो सिर्फ और सिर्फ सिमिलिमम रेमेडी से ही ट्रीट हो सकते हैं, ठीक है। इन डूइंग सो बोथ, ठीक है। और जब हम लोग है ना किसी केस को जो है क्योरे क्योर कर रहे हैं सिमिलिमम रेमेडी से, तो हमें दो चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। पहली चीज़ कि उसके प्रेजेंट सिम्टम क्या है, है ना, और दूसरी चीज़ कि आ, जब उसने ये चीज़ सप्रेस की थी, जो भी चीज़ उसने सप्रेस की है, तो उस सप्रेशन के टाइम पे जो है ना उस टाइम पे उसके सिम्टम्स उसकी बॉडी में क्या थे, तो हमें ये दोनों चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। चौथा क्या है, चौथा है कि appearance of old suppress symptom जो, हाँ चौथा ये है, देखो अगर ड्यूरिंग ट्रीटमेंट अगर जो है ना पुराने सप्रेस्ड सिम्टम है, मतलब जिन सिम्टम्स जब उसने सप्रेशन किया था है ना, उस टाइम पे जो सिम्टम्स उसके पास थे वो सिम्टम्स अगर वापस दिखाई दे रहे हैं तो ये एक अच्छा साइन है, ठीक है। अब ये चीज़ ये दिखाता है कि आपकी जो एडमिनिस्टर्ड रेमेडी है वो करेक्ट है। अब मैं थोड़ा इसको एक्सप्लेन करता हूँ कि ये क्यों दिखाता है। याद है हमने है ना हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर में पढ़ा था लास्ट पॉइंट चौथा वाला, कि from the reverse order of their appearance, यानी कि जो सबसे पहले आया है वो सबसे बाद में ठीक होगा, ठीक है। यानी कि जो उसने मान लो सबसे पहले आता और उसने सप्रेस कर लिया, ठीक। अब according to Hering law of cure, यानी कोई क्योर अगर सही जाएगा तो जो पहले वाले सप्रेस्ड वाले सिम्टम थे वो वापस आएंगे, है ना, मतलब यानी वो लास्ट में ठीक होंगे, यानी कि फिर वो वापस आ रहे हैं, है ना, और अब वो ठीक होंगे, ठीक है। तो ये है, इसी वजह से है ना आ, अगर ओल्ड सिम्टम्स है ना वापस आ रहे हैं जो उसके सप्रेशन के टाइम पे थे, है ना, तो इसका मतलब कि आपकी क्योर जो है वो एकदम सही डायरेक्शन में जा रही है और आपने जो रेमेडी दी है एकदम करेक्ट दी है, ठीक। पांचवा क्या है, पांचवा है नो मेडिसिन। जब हम लोग है ना होम्योपैथिक अग्रवेशन हो रहा हो किसी में, याद रखिएगा यहाँ प्रॉपर वर्ड यूज किया गया होम्योपैथिक अग्रवेशन। जब भी होम्योपैथिक अग्रवेशन हो रहा हो तो हमें किसी भी तरीके की मेडिसिन जो है नहीं देनी चाहिए। अगर होम्योपैथिक अग्रवेशन हो रहा है तो हमें कोई भी नई मेडिसिन नहीं देनी चाहिए, हमें जो है उसको एसएल देना चाहिए, ठीक है, ये चीज़ है। सिक्स पॉइंट क्या है at the end of aggravation, ठीक है। सिक्स पॉइंट क्या कि अगर एग्रेवेशन के होने के बाद भी, है ना, अगर एग्रेवेशन हुआ, हमने मेडिसिन दी उसको एग्रेवेशन हुआ, अगर उसके बाद भी एग्रेवेशन के बाद भी अगर सिम्टम्स खत्म नहीं हुए, है ना, सिम्टम्स एज it is बने हुए हैं, तो फिर हमें क्या करना चाहिए, या तो फिर जो हमें सेम रेमेडी है उसको है ना रिपीट करना चाहिए और पोटेंसी को चेंज करना चाहिए, ठीक है, ओके। या तो फिर हमें क्या करना चाहिए दूसरे में कि हमें फ्रेश केस टेकिंग करनी चाहिए, है ना, फ्रेश केस टेकिंग करनी चाहिए और फिर जो है दूसरी है ना मतलब है ना देखना चाहिए, फ्रेश केस टेकिंग करनी चाहिए और जो मोस्ट अप्रोप्रिएट रेमेडी है वो निकालनी चाहिए, ठीक है। और ये प्रोसेस मान लो जो है ना हमें बार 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 है ना रिपीट करना चाहिए जब तक पेशेंट की जो हेल्थ है वो पूरी तरीके से अच्छी ना हो जाए, ठीक है, ओके। तो अब हम लोग है ना फाइनल पे पहुंच चुके हैं। फाइनल ये है कि डिफरेंस बिटवीन है ना सप्रेशन एंड palliation क्या होता है, कि सप्रेशन और palliation में डिफरेंस क्या होता है। तो देखिए जो palliation है उसमें जो जो है palliation पहली चीज़ तो स्पीडी होता है, यानी बहुत जल्दी होता है, टेम्पररी रिलीफ होता है, ठीक है, स्पीडी और टेम्पररी रिलीफ होता है palliation ऑफ अ सिम्टम, एक सिम्टम का या फिर एक ग्रुप ऑफ सिम्टम का विदाउट क्यूरिंग द डिजीज, यानी कि जो palliation होता है वो जल्दी होता है, है ना, और थोड़े टाइम के लिए ही होता है, एक सिम्टम का या फिर कुछ सिम्टम्स का, है ना, और है ना जो मोस्ट अनोइंग सिम्टम्स होते हैं सिर्फ उन्हीं का ही जो है टेम्पररी रिलीफ होता है विदाउट क्यूरिंग डिजीज, लेकिन डिजीज क्योर नहीं होती, ठीक है। सप्रेशन में क्या होता है, सप्रेशन होता है सडन सिजेशन और इनहिबिशन ऑफ द डिजीज, ठीक है। सप्रेशन क्या होता है, सप्रेशन होता है सडन, मतलब तुरंत एकदम सट्ट से, है ना, सडन सिजेशन और इनहिबिशन होता है किसी भी डिजीज का at the cost of new disease, यानी कि सडन सीज कर दिया हमने और एक नई डिजीज है ना उसको दे दी, ठीक है, सप्रेस करके, ठीक है। palliation में क्या होता है, palliation is not advisable, है ना, palliation जो है हम लोग एडवाइज नहीं करते, क्यों, क्योंकि इसमें सिर्फ और सिर्फ जो होता है ना मोस्ट अनोइंग सिम्टम होते हैं ना वही रिमूव होते हैं, है ना, और वो भी सिर्फ कुछ टाइम के लिए, सभी सिम्टम रिमूव नहीं होते, यानी क्योर नहीं होता, ठीक। सप्रेशन की अगर हम बात करें तो सप्रेशन जो होता है वो बिल्कुल भी रिकमेंडेड नहीं है, ठीक है। क्यों रिकमेंडेड नहीं है सप्रेशन, है ना, इस वजह से है ना इंडिकेटेड नहीं है, क्योंकि ये क्या करता है कि जो डिजीज होती है ना, डिजीज को अंदर की तरफ है ना फेंक देता है, है ना, और क्या रहता है कि फिर वो क्या होता है फर्दर डैमेज कर देता है पेशेंट में, ठीक, ये रहता है। तीसरा पॉइंट क्या है कि, अ, जो palliation होता है, palliation इंजूरियस होता है आफ्टर अ शॉर्ट। इंजूरियस क्यों होता है, क्योंकि palliation में क्या होता है कि थोड़े टाइम तक तो आराम मिला, लेकिन फिर जब वो दोबारा से जब वो सिम्टम्स वापस आएंगे, है ना, तो फिर वो ज़्यादा इंटेंस फॉर्म में आते हैं, है ना, तो इस वजह से वो, अ, इंजूरियस होता है, है ना, हमने पढ़ा था ना। और सप्रेशन में क्या होता है कि सप्रेशन जो होता है ये एक गलत ट्रीटमेंट है, इसको तो हमें यूज़ ही नहीं करना चाहिए। क्यों, क्योंकि सप्रेशन में क्या होता है कि सिम्टम जो होता है ना वो गलत डायरेक्शन में चले जाते हैं। गलत डायरेक्शन में मतलब एक ऑर्गन से दूसरे ऑर्गन में चले जाते हैं और रिवर्स ऑर्डर में चले जाते हैं हियरिंग लॉ ऑफ क्योर के, ठीक है। एक और नेक्स्ट पॉइंट, फोर्थ पॉइंट की जो palliation जो होता है वो मोस्ट अर्जेंट केसेस या इनक्यूरेबल केसेस में हम लोग है ना palliation को एडवाइस किया गया है, palliation हम कर सकते हैं मास्टर हैनीमैन के अकॉर्डिंग। सप्रेशन का क्या है, सप्रेशन कहीं भी एडवाइस नहीं किया गया। क्यों, क्यों नहीं किया गया, क्योंकि सप्रेशन जो होता है मिसलीड करता है फिजिशियन को और पेशेंट की हेल्थ को जो होता है ना और ख़राब कर देता है। अब मिसलीड कैसे करता है, अब देखो नॉर्मल मान लो मुझे जो है ना जाना था ए से लेके बी पॉइंट पे, ठीक है, ये मेरा नॉर्मल मेरा डिजीज़ का पाथ था कि डिजीज़ अपनी मैनिफेस्टेशंस कॉज कर रही थी ए से बी में। अब क्या था कि सप्रेशन की वजह से ए से बी की बजाय डिजीज़ चली गई ए से सी में, है ना। तो अब भाई मैंने देखा तो मुझे तो यही लगा, है ना, अब मैंने देखा मैं कंफ्यूज कि डिजीज़ का जो मैं क्योर देखूंगा वो ए से बी की तरफ देखूंगा कि ए से सी की तरफ देखते हुए है ना इसको रेमेडी दूं, ठीक है। तो वो क्या करता है, मिसलीड कर देता है ना सप्रेशन एंड फिजिशियन को।
ओके, और then fifth है, फिफ्थ है कि cure of the disease is possible, not possible by palliation, ठीक है भाई, palliation से है ना डिजीज का क्योर पॉसिबल नहीं है, क्योंकि palliation क्या होता है कि सिर्फ कुछ टाइम के लिए ना आराम दिलाता है, डिजीज को खत्म नहीं करता। और suppression में क्या है कि suppression जो होता है ज़्यादा डेंजरस होता है, क्योंकि वो क्या करता है कि एक डिजीज को फोर्सफुली रिमूव करता है और जो है ज़्यादा खतरनाक डिजीज को है ना वो है उसमें बॉडी में डाल देता है, ठीक है। तो ये था palliation and suppression का। अब लास्ट जो है, लास्ट है कि difference between cure and recovery, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आपके है ना उसमें, अम, वाइवा में आ सकता है। वैसे तो ये बहुत टाइम हो गया, लेकिन मैं तब भी समझा देता हूँ इसको भी, मैं इसी टॉपिक में ख़त्म करता हूँ। ओके, देखो क्योर क्या होता है, बहुत अच्छा पॉइंट, बहुत बेहतरीन पॉइंट है ना। क्योर क्या होता है? क्योर होता है total annihilation of the disease, है ना, यानी टोटली डिजीज को खत्म हो जाना, ठीक है, यानी कि जड़ से खत्म हो जाना, रूट से, है ना। Permanent restoration of health by clearly defined and fixed principle, ठीक है। पहली चीज तो क्योर जो होती है total annihilation of the disease होती है, सारे सिम्टम्स खत्म हो जाने चाहिए, परमानेंट होना चाहिए तो क्योर है, है ना, permanent restoration of the health है तो क्योर है। और दूसरी चीज फिक्स्ड प्रिंसिपल को फॉलो करना चाहिए तभी है ना क्योर है, यानी कि जो हमारे होम्योपैथिक प्रिंसिपल्स हैं उनको फॉलो करना चाहिए तभी क्योर है, ठीक है। आगे क्या है कि, अ, cure is restoration of the altered state of health of an individual by fixed principle. मतलब वही है कि क्योर क्या होता है कि ऑल्टर्ड स्टेट ऑफ हेल्थ, जो मतलब हेल्थ जो चेंज हो गई थी उसको जो है वहाँ पे, अ, ऑल्टरेशन आ गया था, तो उसको फिक्स्ड प्रिंसिपल से वापस रिस्टोर करना वो कहलाता है क्योर। अब रिकवरी क्या है? रिकवरी होती है रिमूवल ऑफ पार्शियल और whole symptoms of the disease without any fixed principle, ठीक है। अब रिकवरी में ध्यान दीजिएगा, रिकवरी में क्या होता है, रिमूवल तो होता है लेकिन पार्शियल होता है या फिर होल सिम्टम्स, दोनों का हो सकता है, पहली चीज। दूसरी चीज कि फिक्स्ड प्रिं-, फिक्स्ड प्रिंसिपल्स को ये फॉलो नहीं करता, ठीक है, यानी कि जो रिकवरी है ना, रिकवरी फिक्स्ड प्रिंसिपल को फॉलो नहीं करती है। उसमें क्या होता है कि रिम-, जो डिजीज के सिम्टम है वो या तो फिर कुछ सिम्टम्स रिमूव हो सकते हैं या फिर जो है ना सारे सिम्टम्स रिमूव हो सकते हैं, ठीक है। तो ये है, ओके। अ, क्योर में वही है ना कि हमेशा के लिए ना डिजीज एकदम खत्म। रिकवरी में क्या है कि भाई डिजीज है ना कुछ टाइम के लिए आराम मिल गया है ना, और फिर जो है फिर आगे है ना सिम्टम्स है ना दोबारा से, तो वो रिकवरी में है, ठीक है भाई, रिकवर हो गए, कोई दिक्कत हुई डिजीज हो गया, हम लोग है ना दवा खाई रिकवर हो गए, ठीक है, थोड़े टाइम से है ना, और फिर जो है ना फिर से आ गए तो फिर से है ना वहाँ पे जो है ना मैं और दिक्कत देने लगे सिम्टम्स है ना, तो ये है क्योर एंड रिकवरी। अब ठीक है, दूसरा जो है cure is only possible by law of similia. Cure जो है सिर्फ और सिर्फ लॉ ऑफ सिमिलिया को फॉलो करके हम क्योर पा सकते हैं, यानी परमानेंटली टोटल डिजीज सिम्टम को एक्सटिंग्विश कर सकते हैं, ठीक है। रिकवरी क्या है? Recovery is possible by any means, मतलब रिकवरी का ये है कि भाई तुम कैसे भी करो मुझे आराम दिलाओ, है ना, आराम मिल रहा है तो मैं कैसे भी करके, तो वो रिकवरी है किसी भी प्रिंसिपल को फॉलो करते हुए, है ना।
अब जैसे कि क्या है कि मान लो मुझे पेट में दर्द हो रहा था, है ना, मान लो किसी डिजीज से, है ना, है ना, तो वो मान लो, मान लो ये छोड़ो यार, है ना, तो मलेरिया के ले लेते हैं अपन, है ना। मलेरिया में मान लो कि है ना भाई मुझे है ना फीवर वीवर आ रहा था पूरा, तो भाई मैंने क्या किया कि मैंने होम्योपैथिक मेडिसिन से है ना प्योर क्योर किया, है ना, यानी पूरी जो मलेरिया था उसके साथ सब कुछ है ना खत्म हो गया जड़ से, है ना। अब मेरी बॉडी में कोई मलेरिया के सिम्टम बचे ही नहीं। अब रिकवरी में क्या, रिकवरी में ऐसे भी मान सकते हो भाई कि मैंने एलोपैथिक मेडिसिन ली, ढेर सारी खाई और जो है मैं उस टाइम के लिए बराबर हो गया, ठीक है, तो बराबर हो गया तो वो भले ही मैंने palliation किया, लेकिन जो आराम मिला मुझे वो कहलाएगा रिकवरी, है ना, कि मैं रिकवर हो गया उस टाइम कुछ टाइम के लिए, ठीक है। अब क्योर क्या है? क्योर होता है restoring the dynamic balance of the body mind and soul. भाई dynamic body mind and soul का रिकवरेंस होना वो क्योर है। रिकवरी क्या है? Recovery can take place in spite of the natural existence of the disease, ठीक है। मतलब ये रिकवरी क्या है कि भाई रिकवरी में ये है कि हमें आराम मिल गया, ठीक है, मतलब बाहरी जो है ना बाहरी दिक्कत जो है मेन उसमें हमें आराम मिल गया, लेकिन इंटरनली हमारे अंदर अभी भी डिजीज़ है। जैसे कि मैंने बताया था ना कि हम palliation एंड सप्रेशन में होता है, अंदर अभी भी डिजीज़ है, लेकिन जो क्या है कि उसमें क्या है कि जो बाहरी जो कुछ बेकार चीज़ें थी, दर्द या बुखार या जो भी एक्स जेड, उससे हमें आराम है, तो वो हमारी रिकवरी है, ठीक है, लेकिन डिजीज़ हमारे अंदर बनी हुई है, ठीक है। अब क्योर क्या है? क्योर फॉलो करता है एक डेफिनेट पैटर्न। क्योर जो है हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर को है ना फॉलो करता है, हेरिंग्स लॉ ऑफ क्योर मैं पूरा बता ही चुका हूँ। और जो है ना रिकवरी है, रिकवरी इस तरीके की किसी भी पैटर्न को फॉलो नहीं करता। ला पांचवा पॉइंट क्या है? पांचवा पॉइंट है कि क्योर पॉसिबल है बाय यूजफुल, तो क्योर पॉसिबल है भाई जब है ना हम लोग होम्योपैथिक मेडिसिन को, होम्योपैथिक आर्ट को यूज़ करते हुए, है ना, नेचर अपने आप तो भाई है ना, nature can never cure diseases in a safest में। देखो क्योर तो भाई एक बार को नेचर भी कर सकता है, है ना, कर सकता है, लेकिन जो है ना सेफेस्ट मैनर में हमेशा करे ऐसा ज़रूरी नहीं है, क्योंकि हम लोगों ने तो पहले पढ़ा था ना कि जो नेचर्स लॉ ऑफ क्योर होता है, है ना, वो सेफेस्ट नहीं था, है ना, पूरी तरीके से, तभी तो उसको हैनीमैन ने मॉडिफाई किया था, ठीक है। अब रिकवरी में क्या है कि nature sometime can facilitate recovery aided by medicinal forces. मतलब ये है कि रिकवरी में क्या है कि भाई हम लोग मेडिसिन का भी यूज़ कर रहे हैं, है ना, और जो है नेचर भी है ना, वहाँ पे दोनों मिलके हमें कुछ टाइम के लिए आराम दिला रहे हैं, तो वो रिकवरी में गिना जाता है, ठीक है। अब क्योर क्या है लास्ट है ना, क्योर होता है वो रैपिड होता है, जेंटल होता है। भाई हमने पढ़ा था कि क्योर क्या होता है, rapid gentle and permanent restoration of the health in the safest manner होता है। और रिकवरी क्या होता है? रिकवरी होता है एक प्रोसेस ऑफ रिकवरी जहाँ पे chance of recurrence of the disease बना होता है। कि मतलब रिकवरी में क्या होता है कि भाई ठीक है तुम्हें कुछ टाइम के लिए आराम मिल गया, लेकिन डिजीज दोबारा वापस आ सकती है, ठीक है। इस प्रोसेस में क्या होता है कि जो वाइटल पावर होती है, है ना, वो हमारी और ज़्यादा लॉस होती रहती है ना, और जो वाइटल ऑर्गन्स होते हैं पेशेंट के उसकी भी है ना ख़राब हो जाती है हालत, ठीक है।
बहुत देर होगी पढ़ाते पढ़ाते। तो ओवरऑल ये था हमारा सप्रेशन एंड palliation दोनों खत्म हुआ। इसके बाद भी अगर आपके कोई डाउट्स हो तो आप मुझसे नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, या फिर जो मेरा टेलीग्राम चैनल है the HOMEO MEDICOS, आप मुझसे उसमें डीएम कर सकते हैं। एंड अगर आपको ये लेक्चर्स है ना पसंद आए तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, तो मैं इस सीरीज़ को कंटिन्यू रखूँगा। नहीं तो अगर आपको ये लेक्चर्स है ना उतने अच्छे नहीं लगे या फिर है ना उतना अच्छा मुझे रिस्पॉन्स नहीं मिलता तो फिर मैं इन लेक्चर्स को फिर मैं डिसकंटिन्यू करूँगा। तो आप लोग है ना अपना रिव्यू दीजिएगा मुझे। ओके, सो थैंक यू।